मुण जैसे के हम सब को पता है कि बाल ऑप केशिर में आपके चेहरे को फ्रेम कर ओपाना आपको एक इमकेस करते हैं और आपका जो एक आट वय्यूक होता है इसमें इनका बहुत बड़ा इनका कलर, इनकीति, एनकी तेक्सचर तैक्स्चर कुछ मिल के आपके जो चेहरे का फ्रेम है वो कितना खुबसूरत बनाते हैं यह सब उसके उपर टिपेंड करता है बालों के बहुत सारे इशूस हैं बट ज्यादा तर इशूस जो है वो उनको क्लिनिक्स में टैकल किया जा सकता है जैसे आपके सर पे डंडर्फ है आपके सर पे अलोपेशिया अरियाठा है आपकी डिफ्यूस थिनिंग हो रही है आपको जो है वो एज के साथ जो है वो फ्रंटल थिनिंग हो रही है फीमेल्स में या मेल्स में जो है वो एंडरोजनाटिक बाल्ट पैटरन में जो है वो हैर फॉल है यह सब चीजें जो है वो हम क्लिनिक में डील कर रहे होते हैं और यह बहुत पुरानी डीलिंग जो है वो हो रही है क्लिनिक में लेकिन फॉसम हाओ जो बाल का टेक्स्चर होता है जिसको हम कहते हैं कि बाल स्मूथ है या नहीं है बाल स्ट्रेट है क्या क यह सब गुप बालों का टेक्सचिर गया है जब टेकसच्चिर अगर होता तो आपके बाल अगर है और बाल लाड और वहा के पर रहने दोग पत्रशान यह सब को पसंद आता है एक सारी की सारीकि टेज़ कलिनिक्स में टैकल , यूजली जो है वो नहीं की जाती हैं अब भी जब हों। बात करने वाले में भी केरिटन इन्फुजीन पर ने कीजती है और इसके लाव आवा 행 में केराओ सियलाक टक्स उसके ऊपर भी बात करेंगे यह प्रोसीजर्स जो है यह basically आपके जो texture of the hair है यह उसको modify करता है यह उसको बेतर करता है यह उसको ठीक करता है For somehow यह issue इतना ज़्यादा कि बालों में frizz है, बालों की early graying हो रही है या बाल जो है वो texture wise बहुत ज़्यादा rough होता जा रहा है वो सब चीजें जो हैं वो आजकल बहुत ज़्यादा common है Even males में भी और females में भी, youngsters में भी बहुत ज़्यादा common है क्योंकि जो chemical influx है वो somehow बहुत ज़्यादा है जितने भी हम shampoos use करते हैं, ज्यादा तर लोग जो हैं वो shampoo plus conditioner यूज़ कर रहे होते हैं और वो जो है वो sulfate based होते हैं और उसकी वज़ा से आपके बाल जो है वो खराब हो रहे होते हैं और color और texture दोनों चीज़ें उसमें खराब होती हैं फिर बहुत सारे ऐसे serums है, wax है उसके इलावा जो है वो बहुत सारी hair sprays है फिर बहुत सारी thermal protection जी जो आप low drying से पहले यूज़ कर लेंगे तो वो protect करेगा बाल को यह सारी की सारी चीज़ें जो हैं यह सब chemical influx है उसके इलावा fashion dyes जो हैं वो जिसमें हम bleach को यूज़ करते हैं और color को जो normal color या बाल का जो रंग है उसको cut down किया जाता है या bleach किया जाता है और उसके बाद उसके उपर दूसरा रंग लाया जाता है यह सब की सब चीज़े मिलाके आपके बाल का texture भी खराब होता है उसका जो अपना bond होता है वो भी खराब होता है क्योंकि sulfide जो है वो bonds बनाता है नॉर्मली बालों के और जब आप sulfide बेस्ट यूज़ करते हैं तो वो उन bonds को खराब कर रहा होता है और आपका बाल rough रुखा और बिल्कुल lifeless और क्या कहना चाहिए बिल्कुल जैसे वो जाडियों जैसे उज़रे से बाल होते हैं वो वैसे करना शुरू करतेगा टेक्स्चर जो है वो पर्मनेंटली भी ये चेंज कर सकता होता है कि आपके बाल पहले स्ट्रेट थे टेम थे शाइनी थे आइसता इसता वो रुख भी होते जाएंगे और उसमें थोड़ी सी वेफ भी आपको फील हो सकती है रुखनेस की वज़ा से फिर बहुत दफा ऐसा तना ही ज़ाँ नहीं डाल होगा उतना ही जादा हमें वापस डालते रहना पडेगा तो ही आपके बाल जो है वो नॉर्मल रह सकते हैं वरना फिर ये खराब होते जाएंगे तो आजकल chemical influx क्योंकि इतना ज्यादा है और शौक के हमने अपने बाल जो है हमारे बाल सीधे होने चाहिए और बिल्कुल straight के साथ-साथ जो है वो बाल के अंदर thickness और volume वो भी होनी चाहिए इसकी वज़ा से chemical influx और भी जादा हो गया है अब हमने क्या करना है या हम क्या suggest करते हैं हम कहते हैं कि आप सब कुछ करें आप अपने बालों को stylize भी करें आप उनको fashion dyes भी कराएं आप अपने बालों का color change करना चाहते हैं वो भी करें उसके इलावा आप बालों को जो है वो tame और healthy और straight रखना चाहते हैं वो भी करें लेकिन बाल की health जो है वो खराब नहीं होनी चाहिए for somehow जिस तरह के बाल हम लोग चाहते हैं कि हमारे बाल रहें उसके लिए फिर उतनी मेहनत भी होनी चाहिए सबसे पहले तो ये कि जो precautionary measures है उनको या do's and don'ts जो है उनको समझना चाहिए जिससे हम बाल को बचा सकते हैं बट हम उसको stylize भी कर सकते हैं या उसको fashion dye कराएं या जो भी आप कराना चाहते हैं वो भी करें लेकिन बाल आपका खराब नहीं होना चाहिए आपको नौमल रूटीन में रेगिलरली और उसके इलावा जो आपका कंडिशनर है वो सेपरेट होना चाहिए वो आपके शैंपू में एड़िड दी होना चाहिए आप पहले शैंपू करें और उसके बाद आप कंडिशनर करें जो शैंपू होता है वो हमें स्कैल्प पे रिक्वाइड है, हमें लेंथ पे रिक्वाइड नहीं होता, कभी भी और किसी को भी नहीं होता और जो आपकी length होती है उसके उपर आपको conditioner required होता है वो आपने scalp के उपर नहीं लगाना होता और यही मज़े की बात है कि जब shampoo और conditioner mixed वाली एक चीज़ आप लगाते हैं तो वो तो सब जगा जो है वो same लग रहा है आपके scalp पे जो वो shampoo है उसके इलावा conditioner भी लग रहा है और जो आपके बाल है उसके उपर भी आपका shampoo लग रहा है other than your conditioner क्योंकि वो एक mixture है उसके बाद हम आजाते हैं कि आपने बहुत ज़्यादा तेज गरम पानी या जो heating instruments होते हैं जैसे blow drying है बहुत ज़्यादा hot air से warm आप रखते हैं या cold air देते हैं then it's okay वो उसको avoid करना चाहिए फिर hair irons क्योंकि इतनी ज़्यादा यूज़ हो रही होती हैं क्योंकि बाल straight करना है और मज़े की बात यह कि आइरन जो है वो है तो इस तरही न उसको जब आप करते हैं तो इससे आपके बाल जो है और भी ज़्यादा रूखे और भी ज़्यादा रफ आपको फील होंगे आप कहेंगे कि इसके बगएर तो अब मेरा गुजारा ही नहीं होता मैं अगर hair iron को यूज ना करूँ तो मैं अपने बालों को खोली नहीं सकती या बना ही नहीं सकती उससे यह होता है कि जितने भी heating tools होते हैं वो सबके सब आपकी keratin को damage भी करते हैं उसे कम करते जाते हैं और आपके बाल को बहुत जादा दे leave your hair very frizzy and very dry जाहर है जब उसकी keratin निकलती जाएगी और उसकी surface smooth नहीं रहेगी तो आपको बाल बहुत जादा rough और रुखा लगता है इन सब चीजों से आपने regular basis पे avoid करना होता है आप daily basis पे इसको नहीं कर सकते हैं हाँ अगर आप कोई iron use करना चाते हैं या blow drying करना चाते हैं तो वो आप महीने में एक दफ़ा कर रहें दो दफ़ा कर रहें then it's okay फिर हम आजाते हैं कि जो fashion dyes होते हैं बालों का जो texture या उसका color है वो कैसा है usually हमारे हाँ बाल जो है वो मोटा होता है वो fine hair नहीं होता, coarse hair होता है आदमियों का भी, और उड़तों का भी और उक color जो होता है बाल का वो dark होता है बहुत जादा जो है वो jet black होता है या फिर black होता है और या पिर dark brown के tones होते है उसमें आप लोग कहते हैं मतलब salon पर जाके कि हमें जो है वो blonde hair चाहिए या हमें high lights, low lights जो है वो blonde hair, blonde color की चाहिए या पिर आप लोग कहते हैं कि honeycomb color के बाल चाहिए या फिर आप कहते हैं कि चॉकलेट ब्राउन और उसके अंदर कुछ स्ट्रीक सी लुक होगी या आश करे चाहिए ये सारे के सारे कलर्स जो हैं वो ऐसे बालों पर नहीं आ सकते हैं उसके लिए यू नीड टू कट डाउन दी ओरिजिनल कलर आफ ती हैर आप उसको कट डाउन करते हैं या ब्लीच करते हैं और फिर उसके बाद आप उसके उपर वो कलर ला सकते हैं विकिस आप बहुत ज़्यादा डार्क से बहुत ज़्यादा लाइटर टोन्स में जाना चारे हैं इसके लिए है कि आपने ब्लीच इन्वल्व नहीं होनी जाएगी है जब ब्लीच इन्वल्व हो जाएगी तो फिर उससे आपके बाल जहें बहुत खराब हो जाएंगे और आपके बालो machines और यह बालों स्टार्ट हो जाएगी फिर हम आजाते हैं कि बालों को सीधा करने के चकर में बहुत सारे ऐसे procedures हैं तैसे rebonding है उसके लावा बहुत सारे और straightening procedures हैं जिन्कों यूज किया जाता है और आप लोग क्योंकर दिल करता है कि बाल straight होने चाहिए बगेर यह सोच़े वे कि कौन सी चीज आपके बालों को कित हो आपके बाल के एपने नाशनल बान्ड जी प्ले नहीं Tiere नहीं है है आपके बाल का बंड़ जब के और ज्यादा स्ट्रॉंग हो जाता है because उसको keratin मिलती है तो आपका एक एक बाल आपको पहले की निस्पत थोड़ा सा thick feel होगा और total volume जो है वो आपको पहले से बहुत बहतर लगेगा जैसे अगर आपके 5 hair है let's suppose और जब हम उनको keratin infusion देंगे तो आपको 5 की बजाए वो 7 to 8 लगेंगे और इसके इलावा आपके जो hair cut होता है because आपके बाल टेम हो जाएंगे और तकरीबन 70 to 80% straight हो जाते हैं टेम हैर जो है वो dead straight नहीं होता जैसे आप iron से करते हैं या और बहुत सारे straightening procedures के बाद बाल होते हैं लेकिन उसकी वज़ा से बाल क्यूंके थिक होता जाता है उसका अपना weight बढ़ता है और थिकनेस की वज़ा से और स्मूथ होने की वज़ा से बाल जो है वो नीचे की तरफ रहता है तो तकरीबन 70 to 80% बाल जो है वो आपको straight मिल जाता है through keratin infusions उससे ये फाइदा होता है कि आप बहुत सारे heating tools को छोड़ देंगे और आपको बाल बनाना बहुत असान हो जाएगा और आप इसको बार बार करवा सकते हैं क्यूंके इसका जो time limit है वो 6 to 8 months होता है आप उसके बाद इसको दुबारा करवा सकते हैं करवाते रहने से straightening procedures की तरह बाल खराब नहीं होता या तूटता नहीं है बिलके बहुत अच्छा और healthy रहना शुरू हो जाता है और वो उसी तरह से maintained रहेगा फिर हम आजाते हैं केराटन infusion पे के सौरी केराट केराटॉक्स पे केराटॉक्स जो है उसके अंदर केराटन तो करवाते रहा चुकते हैं और बॉंड बिलुकुल तूट के खराब हो चुकत है वह बहुत बाल नEđच्रल बॉन से बहुत दूर हटके है उसमें केराटॉक्स इंफ YOUज़न चो है वो बहुत अच्चा काम करता है केराटॉक्स इंफिजिट चो है वो पिर आपके बॉट bleach या बाल के कलर को कट डाउन किये बगएर, आप केरिटिन बेस्ट,' जो है वो डाइस से कलर चेंज कर सकते हैं, आप अपने बालों के जो नाचरल कलर औसके साथ प्ले कर सकते हैं, आप low light से हाईलाइpal ले सकते हैं, आप ओंब्रे ले सकते हैं, जिसमें roots को हम cover नी करते हैं, बट lower edges या lower ends जो होते हैं उसको हम cover करते हैं, इन सब तरीके, ये सब के सब जो तरीके हैं ये बल्कुल safe हैं, और इससे आपके बाल safe रहेंगे, लेकिन आप उनको style भी change कर सकते हैं, उनका color भी change कर सकते हैं, without any hazard to the health of the hair आपका बाल safe रहना चाहिए, उसको healthy रहना चाहिए, और उसके साथ-साथ आप उसका style चेंज करें, आप उसका color चेंज करें, अच्छा, फिर एक और बहुत ज़रूरी चीज आजाती है कि जो हम dyes कर रहे होते हैं, बेसिकली जो लोग gray coverage के लिए घर में बार-बार dyes यूज करते हैं, वो यूजिली शैंपू बेस डाइज होते हैं, और वो आप sulfate वाले शैंपू यूज कर रहे हैं, और डाइज हर 10 तिन, हर 15 दिन के बाद वो लोग लगा रहे होते हैं, males भी और females भी, उससे क्या होता है कि बाल जाड़ियां बनते जाते हैं, और जितनी दफ़ आप शैंपू करेंगे, बाल तो खराब होई रहा है, साथ में आपका डाइज उतर रहा है और वो आपको लगता है कि नहीं, मेरे तो बालों, मेरी roots निकलाती है, यह roots निकलाती है, इससे तो बाल आपका पाउंड इतना लंबा हो जाएगा, वो लंबा नहीं हो रहा होता, बलकि वहां से color खतम हो जाता है, dye खतम हो जाता है, इसके लिए हमारे पास permanent dyes जो हैं वो वेलिबल हैं, आप उनको बार-बार भी कर सकते हैं, बट यूजिली यह वले dyes को चार से छे हफ़ते में repeat करना पड़ता है, और इससे यह फाइदा होता है, कि आपके बाल खराब नहीं होंगे, और आप अपनी grey coverage के साथ, और enjoy करते हुए अपने बालों के colour को, अगर change भी करना चाहते हैं, डाय के colour को तो करते रह सकते हैं, लेकिन आपके बाल की health ठीक रहेगी, वो खराब नहीं होगी, तो hopefully आपको अच्छी information और क्या कहते हैं, नए तरीके या नए procedures के बारे में पता चला होगा, और जो आपकी queries होगी, वो बहुत हद तक clear होगी होगी, और hopefully आप जो do's and don'ts हैं, उनको focus करेंगे, और ये दिहान रखेंगे के आपके पास बाल होगे, तो ही आप उनको stylize कर सकते हैं, अगर बाल नहीं बचेंगे, तो आप उनको stylize नहीं कर सकेंगे.